जैसा कि पिछले कई वीडियो में हमने नियमों के संदर्व में कम नियम को समझ रहे हैं और इसी संदर्व में हम पुनरभव जिसे पुनरजन्म कहा जाता है उसे समझने का प्रयास कर रहे हैं हाला कि कई बार इस पुनरभव या पुनरजन्म को हम किसी विशेश अस्तित्व के सहारे समझना चाहते हैं जो शायत समझने में जादा सरल रहता है यही कारण है कि अमर आत्मा का विशेशन बड़ी आसानी से इस पुनरजन्म की व्याक्या में बैड़ जाता है मगर इस प्रकार का चिंतन तथागत बुद्ध द्वारा बताये गए पुनरभव या पुनरजन्म को भ्रमित कर देता है तो सबसे पहले पुनरभव या पुनरजन्म इसको समझने के लिए बुद्ध द्वारा स्विकार गए सिधान्तों के सहारे ही इसे समझना होगा जब बुद्ध प्रतीत्य समुत्पात के नियम के कारण अनित्यता के सिधान्त को अपनाते हैं कि इस जगत में कोई भी वस्तु या विश्य नित्य नहीं है सब कुछ परिवर्तन शील है मगर जब आत्मा की बात होती है तब वहाँ पर अमर आत्मा को स्विकार किया जाता है और यहीं पर बुद्ध संदेशों और अमर आत्मा में विरोधा भासुत्पन होने लगता है यहां पर हमें समझना होगा कि बुद्ध इस जगत की परिवर्तन शीलता के सहारे पुनरभाव या पुनरजन्म को समझाते हैं या आज के आदुनिक युक के संदर्ब में कहें तो पुनरभाव या पुनरजन्म कोई जवस्तु नहीं है या इसमें कोई निक्तिय भाव नहीं है या आत्मा नहीं है जो की अपने मूल में के अस्तित को सदैव लिए बार बार पुनरजन्म लेती है इसे सामान नित्य है इस जगत में तरंगों के उदारहन से समझ सकते हैं कि ये परिवर्तन की लगातार स्रिंखला है इसमें कोई शाश्वत या अमर तत्व नहीं है जो सदैव अपने समान रूप में सभी जगें उपस्थित हो बस ये परिवर्तन समय के सापेच में सभी प्रकार के विशयों की विशेश अवस्था उत्पन्न करते हैं जो समय के साथ पूरी अवस्थाओं के परिवर्तन के साथ बदलती रहती है जिसे संगहात वाद भी कहा जाता है कि किसी विशेश समय में सभी विशयों या वस्तुओं की विशेश अवस्था और यहाँ पर जिस समय जो हो उस समय उसी के अर्थ में उसे समझना चाहिए ऐसा नहीं है कि किसी अलग समय में उत्पन अवस्था को कोई दूसरे समय में उत्पन अवस्था से समझेंगे तो भ्रम उत्पन होगा केवल उसी के संदर्व में ही विशयों या वस्तुओं के अर्थ को समझना चाहिए और लगातार हो रहे परिवर्तनों को सही तरीके से समझ कर नई अवस्था को उसी के संदर्व में समझना चाहिए तब ही हम पुनरभव या पुनरजरम में होने वाले घटना क्रमों को सही तरीके से समझेंगे और इसी वर्तमान शरीर की नाम रूप व भवव उससे उत्पन नया पुनरभव यानि चेतना के नए संचार से उत्पन नया नाम रूप इन परिवर्तन शील अवस्थाओं को यथा भूत ही स्विकार करना होता है अन्यको नहीं इसी बात को समझाते हुए दिख निकाय के पोठ पादसुत में तथागत बुद्ध कहते हैं कि बुद्ध ने वर्तमान शरीर की सत्यता को प्रग्यप्त किया उन्होंने कहा कि जिस समय जैसा जन्म ग्रहन होता है इस थूल, मनोमे, अत्वा अरूप उस समय उसी को स्विकार करना होता है अन्यको नहीं जैसे गाय से दूद, दूद से दही, दही से मक्खन, मक्खन से घी और घी से घी का सार तयार होता है परन्तु इन पदार्थों में जिस समय जो पदार्थ गुद्दमान होता है उसी को यथार्थत है, स्विकार करना होता है, अन्यको नहीं तो इन भव या पुनर भव या पुनर जनम के परिवर्थनों को यथा भूत, उनकी सापेक्षता की अनित्यता के सहारे ही समझना होगा यहाँ पर कोई नित्यात्मा का भव नहीं है क्योंकि किसी भी परिवर्थन शील भाव में, जैसे ही वस्तु परिवर्थित हुई, उसी पल उसकी नित्यता भी समाप्त हो गई तो कैसे इस नित्यता को स्विकार करें? अब उदारहन के तोर पर क्या पुनर जन्म के पहले का व्यक्ति और पुनर जन्म के बाद का व्यक्ति एक होता है? क्या दोनों का रूप एक जैसा होता है? हमें कोई अमरता पुनर जन्म के दो जन्मों में नहीं दिखाई देती है या यहां पर जड़ता या अमरता नहीं होती है यह केवल परिवर्तन होता है एक का दूसरे में एक जन्म का उत्पन याने इस संसार से जुड़ने की इच्छा दूसरे जन्म के उत्पन याने विज्ञान का कारण बनती है नए गर्व का भव याने जब तक किसी इस्त्री के गर्व में इस संसार से जुड़ने का भाव नहीं होगा तब तक उसमें चेत्ना उत्पन नहीं होगी या इस संसार से जुड़ने का भाव ही किसी के जन्म का कारण बनता है और यह भव मृत्यू को प्राप्त हो रहे व्यक्ति के भव के काड संचरित होता है याने एक व्यक्ति द्वारा उत्पन्न इस संसार से जुड़ने का भव या आसकती या भव पुनर्भव के सहारे गर्व में इस संसार से जुड़ने के भाव को उत्पन्न कर याने भव के जरिये चेतना का संचार कर देता है और इसी नए भव का उत्पन्न न होना या इस जीवन के संसारिक विश्यों के कारण उत्पन्न इससे जुड़ने की इच्छा या इस आसक्ति को समाप्त कर देना ही निर्वान है तो इसी कार कारणों की सिंखला को समझाते हुए बुद्ध संयुक्त निकाय के कोट इगाम वग में कहते हैं कि बुद्ध ने भिक्ष्यों से कहा कि चार आर्य सत्यों के अज्ञान अप्रतिवेद के कारण दिर्ग काल से मेरा और तुम्हारा इस संसार में संधावन संसर्ण चल रहा है इन ही के अनुबोध प्रतिवेद से भव त्रिष्णा का उच्छेद हो जाता है भव रज्जु कट जाती है और नया भव प्राप्त नहीं होता तो नय भव का कट जाना या समाप्त हो जाना ही निर्वाण है और फिर इसी संदर में आयुश्मा नारत संयुक्त निकाय के निदान संयुक्त के महावग्णों के खंड में इसे स्विकार करते हुए कहते हैं कि भव का निरोध निर्वाण होता है याने जब किसी भी व्यक्ति में इस संसार से जुड़ने का भाव या आसकती या इन संसारिक विश्यों के प्रती इसे भोगने का भाव समाप्त हो जाता है तब उसके अंदर उत्पन, दुख, बेचैनी, छटपटाहट समाप्त होने लगती है और ये अनुभव प्रत्यक्ष हमारे जीवन में घटित होते हुए दिखाई देते हैं और जब ये आसकती या इस संसार से जुड़ने का भाव पूरी तरह से समाप्त हो जाता है तभी हमें पूर्ण दुख मुक्त की अवस्था प्राप्त होती है जिसके कारण हम वर्त्मान जीवन के दुखो सहित भविष्य के पुनरभव द्वारा उत्पन जीवन से भी छुटकारा पा लेते हैं और जो लोग इस भव को खंडित नहीं कर पाते वे बार बार नया जन्म लेकर दुख भोगते रहते हैं अब इस वर्त्मान जीवन और भव के कारण उत्पन भविष्य के जीवन में संबंध क्या है क्योंकि जब बुद्ध आत्मा का खंडन करते हैं और मैं के अस्तित को भी उसे उसी जीवन से जुड़ा मानते हैं तो दो जीवन के व्यक्ति भी अलग हो जाएं तो इन दोनों का संबंध क्या और ये कर्म फल क्या यहाँ पर ऐसा तो नहीं हो रहा है कि किसी दूसरे व्यक्ति दूरा किये गए कर्मों के फल को कोई दूसरा आखिर क्यों भुगते क्योंकि दोनों जीवन में उत्पन व्यक्ति अलग-अलग हैं तो इसी संदर में बुद्ध संयुक्त निकाय के निदान संयुक्त के कलार खत्तिय वग्गों के खंड में कहते हैं कि बुद्ध ने कहा जो लोग ऐसी मिथ्या दृष्टी रखते हैं कि जो जीव है वही शरीर है अत्वा जीव दूसरा और शरीर दूसरा उनका ब्रह्म चर्यवास फलिफूत नहीं हो सकता अत्व इस प्रकार के प्रश्ण अनर्गल है जरामरण क्या है और किसको होता है मैं दोनों अंतों को छोड मद्ध से धर्मो पदेश देता हूं जन्म के हे तु जरामरण होता है भव के हे तु जन्म उपादान के हे तु भव तृष्णा के हे तु से उपादान और इसी प्रकार यह स्रिंखला आगे बढ़ते हुए अविद्या के हे तु से संसकार अविद्या के पूरत्या निरुद्ध हो जाने से लोगों की मिथ्या, दृष्ठी, प्रडश्ठ हो जाती है तो यहाँ पर बुद्ध मध में रहने का उपदेश देते हैं पुनरभव के कारण, वर्तमान वा भविष्य इन दोनों जीवन को ऐसा भी नहीं मानना चाहिए कि दोनों एक हैं जैसा की आत्मा के चिंतन में किया जाता है और फिर आगे इसी खड़ में बुद्ध कहते हैं कि बुद्ध ने भिक्ष्वों को समझाया कि यह काया न तो तुम्हारी अपनी है और न किसी दूसरे की इसे पूर में किये गए करमों के कारण अभी संस्कृत और चेतना तथा वेदना से संयुक्त जानना चाहिए तो यहां पर ये अलग होकर भी एक दूसरे से प्रभावित है या इन्हें पूरी तरह से भी अलग नहीं माना जा सकता है क्योंकि एक के कारण ही दूसरा उत्पन्न है और इस परिवर्तन या भव या पुनरभव के संचरण में बने हुए करम संस्कारों का प्रभाव बना रहता है याने मध्यमार्ग इसी के सहारे इस पुनरभव या पुनरजन्म को समझना होगा कि ये दोनों जन्म अलग हैं मगर इसे उच्छेद वाद भी नहीं कहा जा सकता या इन्हें पूर्ण तरीके से अलग भी नहीं कहा जा सकता क्योंकि एक जीवन से दूसरा जीवन उत्पन्न होता है और इसमें कर्म संस्कारों के प्रभाव बने रहते हैं पुनरभव या पुनरजन्म के इस प्रकार के घटना क्रमों को बड़ी स्पष्टता से मिलिंद पन्नो नामक बौद धर्म गरंथ में भिक्षू नाक सेन वह महान राजा मिनैंडर या मिलिंद के संवाद में भी देखा जाता है जहां पर इसी घटना क्रम को भिक्षू नाक सेन कई उधारणों के माध्यम से इस्पष्ट करते हैं मिलिंद पन्नो गरंथ के तीसरे परिछेत के खंड में भंते नाक सेन राजा मिलिंद के बीच इसी पुनरजन के विशे में संवाद होता है के राजा बोला भंते ऐसा कोई जीव है जो शरीर से निकल कर दूसरे में प्रवेश करता है नहीं महाराज भंते नाक सेन ने कहा फिर राजा ने पुछा भंते यदि इस सरीर से निकल कर दूसरे शरीर में जाने वाला कोई नहीं है तब तो वह अपने पाप कर्मों से मुक्त हो गया फिर भिक्शु नाक सेन ने कहा हा महाराज यदि उसका फिर भी जन्म नहीं हो तो अलबत्ता वह अपने पाप कर्मों से मुक्त हो गया यदि फिर भी वह जन्म ग्रहन करे तो वह मुक्त नहीं हुआ कृपया उपमा दे कर समझाएं राजा ने कहा फिर भिक्शु नाक सेन ने पूछा कि महाराज यदि कोई आदमी किसी दूसरे का आम चुरा ले तो दंड का भागी होगा या नहीं हाँ भनते होगा राजा ने कहा फिर भनते नाक सेन ने पूछा महाराज उस आम को तो उसने रोपा ही नहीं था जिसे इसने लिया फिर दंड का भागी कैसे होगा फिर राजा ने कहा भनते उसके रोपे हुए आम से ही या पैदा हुआ इसलिए वह दंड का भागी होगा फिर भिक्षु नाक सेन ने उत्तर दिया महाराज इसी तरह एक पुरुश इस नाम रूप से अच्छे बुरे कर्मों को करता है उन कर्मों के प्रभाव से दूसरा नाम रूप जन्म लेता है इसलिए वह अपने पाप कर्मों से मुक्त नहीं हुआ फिर राजा ने उत्तर दिया भनते आपने ठीक समझाया तो हम यहाँ पर देखते हैं कि जैसे कोई एक चोर किसी आम के पेड़ से आम चुरा ले और वहाँ पर उसके मालिक को यदि ये कहे कि आपने जिस आम को बोया था वह आम तो दूसरा है और जिस आम को मैंने यहाँ से तोड़ा है वह आम तो दूसरा है तो यहाँ पर हम देखते हैं कि भले ये दोनों आम अलग हूँ मगर यह आम उसी से उत्पन्न हुआ है याने अगर उस पेड से आम को चुराया जाएगा तब पर भी वह चोर इसका अपराधी रहेगा और उस आम को लगाने वाला ही उसका मालिक बना रहेगा तो इस प्रकार से दो अलग अलग आम होते हुए भी वे एक दूसरे से जुड़े हैं और इसी संदर में मिलिंदपन्नो के दूसरे परिक्षेद में इन्ही विशयों की फिर से चर्चा की गई है राजा बोला भनते कौन जन्म गरहन करता है इस्तवीर याने भिक्चु नाकसेन बोले महराज नाम और रूप जन्म गरहन करता है यहां नाम रूप का अर्थ है मन युक्त भौतिक शरीर फिर महाराज मिलिंद पूछते हैं कि क्या यही नाम और रूप जन्म ग्रहन करता है फिर भिक्छु नाक से जबाब देते हैं महाराज यही नाम और रूप जन्म नहीं ग्रहन करता मनुश्य इस नाम और रूप से پाप या पूणे करता है उस कर्म को करने से दूसरा नाम और रूप जन्म ग्रहन करता है फिर राजा बोले भनते तब तो पहला नाम और रूप अपने कर्मों से मुक्त हो गया फिर इस्थवेर याने भिक्षु नाकसिन ने कहा महराज यदि फिर भी जन्म नहीं ग्रहर करे तो मुक्त हो गया किन्तु चूकी वह फिर भी जन्म ग्रहर करता है इसलिए मुक्त नहीं हुआ फिर राजा ने कहा कृपया उपमा देकर समझावे भिक्चुनाक सेन ने उत्तर दिया महराज कोई आदमी जाड़े में आग जला कर तापे और उसे बिना बुझाये छोड़ चला जाए वह आग किसी दूसरे आदमी के खेत को जला दे तब उसे पकड़ खेत का मालिक राजा के पास ले जाए राजन इसने मेरे खेत को जला दिया है इस पर वह ऐसा कहे कि मैंने इसके खेत को नहीं जलाया है देव वह दूसरी ही आग थी जो मैंने जलाई थी और वह दूसरी है जिससे इसका खेत जल गया मुझे सजा नहीं मिलनी चाहिए अब महाराज आप ही बता में उसे सजा मिलनी चाहिए या नहीं हाँ भंते मिलनी चाहिए राजा मिलिंद ने कहा सो क्यूं भंते नाकसिन ने पूछा फिर राजा ने कहा भंते ऐसा भले ही क्यों न हो किन्तु उसी की जलाई हुई आग ने बढ़ते बढ़ते खेत को जला दिया महराज इसी तरह मनुष इस नाम और रूप से पाप या पूर्य करमों को करता है उन करमों से दूसरा नाम और रूप जन्म ग्रहन करता है इसलिए वह अपने करमों से मुख्ट नहीं हुआ कर समझावें बंते नाकसन ने कहा कोई आदमी दिया लेकर अपने घर के उपर वाले छट पर जाए और भोजन करें वह दिया जलता हुआ कुछ तिनकों में लग जाए वे तिनके घर को आग लगा दें और वह सारे गाओं को लगा दें गाओं वाले उस आदमी को पकड़ कर कह हैं कि तुमने गाओं में आग क्यों लगा दी है इस पर वह ऐसा कहे मैंने गाओं में आग नहीं लगाई उसे दिये की आग दूसरी थी जिसके उजाले में मैंने भोजन किया था और वह आग दूसरी थी जिससे गाओं चल गया इस तरह आपस में जगड़ा करते हुए वे आपके पास आवें तब आप किधर फैसला देंगे भंते गांवालों की ओर राजा मिलिंद ने कहा फिर भंते नाक से ने पूछा सो क्यों राजा मिलिंद ने उत्तर दिया हुआ ऐसा कुछ भी भले क्यों न कहे किन्तु आग उसी ने लगाई तो इस प्रकार हम देखते हैं कि भले दो अलग अलग वस्तू अलग होने के बावजूद भी एक दूसरे से जुड़ी हैं और एक से दूसरे से जुड़ी होने के कारण व्यक्ति अपने कर्मों से मुक्त नहीं हो पाता है इसके आगे फिर राजा मिलिंद ने भिक्चु नाक सेंसे एक और उपमा देकर इसे समझाने का आगरह किया फिर भंते नाक सेंने राजा मिलिंद से कहा महराज कोई आदमी एक छोटी लड़की से विवाह कर उसके लिए रूपए दे कहीं दूर चला जाए कुछ दिनों के बाद वह बढ़कर जवान हो जाए तब कोई दूसरा आदमी रूपए देकर उससे व निकाल लिया इस पर वह जबाब दे मैंने तुम्हारी इस तरी को नहीं निकाला वह छोटी लड़की दूसरी थी जिसके साथ तुमने विवाह किया था और जिसके लिए रूपए दिये थे यह सयानी और जवान और दूसरी है जिसके साथ मैंने विवाह किया है और जिसके लिए रुपए दिये गए अब यदी वे दोनों इस तरह से जगडते हुए आपके पास आवें तो आप किधर फैसला देंगे भंते नाकसिन ने पूछा फिर राजा ने कहा भंते पहले आदमी की ओर सो क्यों भंते नाकसिन ने पूछा फिर राजा ने कहा वह ऐसा भले ही क्यों न कहे किन्तु वही लड़की तो बढ़कर सयानी हुई है फिर राजा मिलंद ने भंते नाकसिन से एक और उपमा देकर इसे फिर से इस पश्ट करने के लिए कहा फिर एक और उपमा देते हुए भिख्शु नाकसिन कहते हैं कि महराज कोई आदमी किसी ग्वाले से एक मटका दूद मोल ले और मटके को उसी के यहाँ छोड़कर चला जाए कि कल लोटते हुए इसे लेता जाऊंगा और वह दूद रात भर में जमकर दही हो जाए दूसरे दिन आदमी आकर ग्वाले से अपना दूद का मटका मांगे ग्वाला उस दही जमे हुए मटके को उसे दे दे इस पर आदमी बोले मैं तुमसे दही लेना नहीं चाहता मेरा दूद का मटका लाओ ग्वाला बोले यह तो अपने ही जमकर दही हो गया है महाराज इस तरह वे जगड़ते हुए आपके पास आवे तो आप किधर फैसला देंगे भंते ग्वाले की ओर सो क्यूं भंते नाकसे ने पूछा फिर राजा ने उत्तर दिया वह ऐसा भले ही क्यों न कहे किन्तु दूद ही तो जमकर दही हुआ तो फिर भंते नाकसे ने कहा महाराज इसी तरह मनुष्य इस नाम और रूप से पाप या पूर्ण करमों को करता है उन करमों से दूसरा नाम और रूप जन्म गहन करता है इसलिए वह अपने करमों से मुक्त नहीं हुआ भंते आपने ठीक समझाया राजा मिलिंद ने भिख्छु नाक से इनको उत्तर दिया तो इस प्रकार से कई घटित होते हुए उदारणों से ये बात इसपश्ट हो जाती है कि भले हमारे दो जीवन अलग अलग हों मगर करमों का प्रभाव बना रहता है तो यहां पर इस प्रकार के दुखों के जन्म मरण के चक्र से छुटकारा पाने के लिए हमें निशकर्स के रूप में दो विशयों का अनुकरण करना होगा पहला हमारे जीवन के कुशल करम याने हमें अकुशल करमों को छोड़ कुशल कर्मों को ही व्यवार में लाना चाहिए और दूसरा जीवन से भव को रिक्त कर देना कि जो हम इस जीवन के आपा धापी में लगे हुए हैं हमारे अंदर जो तृष्णाएं हमें जकण कर रखी हुई हैं हमारा जीवन व्यतीत हो जाने के बाद भी हम इनसे मुक्त नहीं हो पाते हैं मृत्यू के करीब आने के पशाद भी लगातार इनसे संघर्ष करने के बाद भी कुछ और हम पाना चाहते हैं हम संतुष्टी नहीं हो पाते हैं इसका नतीजा यह होता है कि यह हमें लगातार बेचैनी छटपटाहट में ही अपना जीवन व्यतीत करने के लिए मजबूर कर देते हैं जबकि हर किसी को पता है कि मृत्यू एक निश्चित धटना करम है मगर वह इसे स्विकार नहीं करता कम से कम मृत्यू के पहले तो वह अपनी छटपटाहट तडप वह बेचैनी से छुटकारा पाले और इस संसार से मूह आसक्ति के कारण याने भव समाप्त हो जाए तो बुद्ध किस प्रकार से भव को समाप्तरने के लिए कुशल करमों का अनुकरण कर इसे कम नियम के सहारे समझाते हुए मध्यमार्ग का उपदेश देते हुए और करम के प्रभाव को समझने का प्रयास जारी रखेंगे धन्यवाद कर दो